Hello everyone, CET Maharashtra, VIT, KIIT, NIMCET के बाद जामिया का भी नोटिफिकेशन आ गया है और जामिया इस्लामिया के नोटिफिकेशन से एक बात पता चल गई कि जामिया इस बार सीयूटी के थ्रू अपना एडमिशन नहीं ले रहा, मतलब सेपरेट ही एग्जाम होगा। तो अगर कोई यूनिवर्सिटी मान लीजिए सेपरेट ले रही तो अपना नोटिफिकेशन देगी और सीयूटी के साथ लेगी तो सीयूटी के नोटिफिकेशन के थ्रू पता चलेगा। तो जामिया यूनिवर्सिटी की बात करें तो यहाँ पर यूजी और पीजी प्रोग्राम्स होते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटी है, अच्छा नाम है। और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एमसीए को लेके, पर अगर आप कोई और कोर्स दे रहे हैं, मान लो एमएससी, पीएचडी या बीकॉम या एमकॉम, तो आप इसकी सारी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन बुलेटिन से ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जामिया के ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन को आप लोग डाउनलोड करिए। उसके बाद बात करते हैं कि इन्होंने अपना प्रोस्पेक्टस जो है वो फर्स्ट मार्च को रिलीज किया था। ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म जो है वो थर्ड मार्च से लेके थर्ड अप्रैल तक आप फिल कर सकते हैं, यानी अच्छा खासा आपके पास टाइम है। फॉर्म में अगर कोई बाई चांस मिस्टेक हो जाए तो फोर्थ से सिक्स अप्रैल तक आप फॉर्म में एडिट कर सकते हैं। पर मैं सजेशन दूंगा कि आप सारी इंफॉर्मेशन को अच्छे से रीड करने के बाद ही फॉर्म भरिए। और दूसरी बात, मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, फिर भी बिफोर सबमिटिंग फॉर्म आप पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन को रिलेटेड कोर्स के साथ अच्छे से पढ़िए, फिर फॉर्म भरिए, जिससे कि मिस्टेक ना हो। और अभी इसमें मैं आपके कुछ कॉमन क्वेश्चंस भी बताता हूं। फिर बात करते हैं एडमिट कार्ड, तो 10 अप्रैल के बाद वो इशू होंगे, 10 अप्रैल से, और जो एग्जाम्स हैं वो 15 अप्रैल से चालू हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अलग-अलग दिन पे अलग-अलग एग्जाम होंगे। जैसे अगर हम बात करें एमसीए एग्जाम की, तो एमसीए एग्जाम 21 मई को होने वाला है, यानी अच्छा खासा टाइम मिलेगा। और उसके बाद 11 जून को निमसेट का एग्जाम है। इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है और आप कहीं भटक ना जाएं, तो इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं जरूर आपको बताऊंगा। और इसकी प्रिपरेशन के लिए और टेस्टिंग के लिए आप क्या करें वो भी मैं आपसे बात करता हूं। अब बात करते हैं जैसे इनके प्रोग्राम्स हैं, PhD, master programme, PG diploma, bachelor, advance diploma, diploma और सर्टिफिकेट कोर्सेज। ये इनके एक रफली मैंने आइडिया दिया, तो अगर आप किसी और कोर्सेज से रिलेटेड हैं तो एक बार इंफॉर्मेशन से देख लीजिए। फिर बात करते हैं एमसीए कोड की, तो एमसीए कोर्स का कोड है M fifty four, fourth semester exam है, यानी 2 ईयर का एग्जाम है। नंबर ऑफ सीट 50 है और जो टोटल फी है, जामिया की फी काफी कम है, 8500 ईयरली फी है। यानी अगर कोई इकोनॉमिकली वीक है तो कहीं ना कहीं ये मतलब ये जामिया से एमसीए करना काफी चीप पड़ता है। बट जामिया के साथ क्या है वो बताता हूं। अच्छा, जामिया की सारी इंफॉर्मेशन के लिए आपको जामिया की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, जहां एडमिशन पोर्टल के लिए है www.jmicoe.in या www.jmi.ac.in, right. इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। सेंटर्स के लेके सबसे ज्यादा मुझ पे मेरे पास आज क्वेश्चन है कि सर इसका सेंटर हमारी सिटी में नहीं होता, क्या दूर जाके देना चाहिए कि नहीं। मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं सबसे पहले कि अगर आपने निमसेट को टारगेट लिया है तो अपने टारगेट से डाइवर्ट ना हो। अब ये 7 सिटी हैं, जैसे केरला में हो गया, दिल्ली हो गया, कोलकाता हो गया, लखनऊ हो गया, पटना हो गया, श्रीनगर हो गया, गुवाहाटी हो गया। अगर ये सिटी आपकी सिटी से आसपास है तो आपको एग्जाम का फॉर्म फिल करना चाहिए। अगर दूर है पर फिर भी आप चाहते हैं कि एडमिशन लेना है, अगर एडमिशन लेने तक का आप सोचते हैं तो आप फॉर्म फिल करिए, अदरवाइज इसके फॉर्म आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज्यादा सीट्स हैं, 50 सीट्स का इंटेक है। और ऐसे में मैं आपको कहूंगा कि ये डिसीजन आपको लेनी है कि केवल 7 इसकी सिटी होती है और ऑफलाइन मोड में इसका एग्जाम होता है। तो कोई बच्चा बहुत ही सीरियसली जामिया को लेके सीरियस है या आसपास नियर सिटी है तो भरिए, नहीं तो आप थोड़ा सा हो सकता है भटक जाएं। अब बात करते हैं कि इसके एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो आप देखेंगे कि वेबसाइट पे आपको लिखा मिलेगा कि 40% मैथ्स, 40% कंप्यूटर और 10% लॉजिकल रीजनिंग, 10% इंग्लिश। पर इन जनरल जो 100 क्वेश्चन का पेपर आता है, देखने में यह आया गया है कि 40 टू 50 मैथ्स के क्वेश्चन हो सकते हैं। अगर पुराने पेपर देखें तो आप ये समझ लीजिए, रीजनिंग के 10 से 20 क्वेश्चन हो सकते हैं, इंग्लिश के 10 ही क्वेश्चन होते हैं और कंप्यूटर के 20 टू 30 क्वेश्चन हो सकते हैं, यानी टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और 90 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। तो परसेंटेज वाइज भी बता दिया, हो सकता है प्लस माइनस कुछ भी हो, एक जनरल आइडिया दे दिया। अब अगर हम इसके सिलेबस को देखें तो कंप्यूटर का सिलेबस थोड़ा ज्यादा है, बट मैथ्स का भी अच्छा बड़ा पोर्शन है, रीजनिंग भी है, इंग्लिश भी है, कंप्यूटर भी है। तो जो बच्चा निमसेट की तैयारी कर रहा है वो अलग से ऐसा ना करे कि जामिया के लिए करने लगे, क्योंकि जामिया के सिलेबस में मैथ्स का कुछ पोर्शन कम है। जैसे मैथ्स के टू डी नहीं आता है, वेक्टर नहीं आता है, थ्री डी नहीं आता है, है ना, एक लीनियर प्रोग्रामिंग मैथ्स का अलग से भी टॉपिक है, वो ऐड है। तो आपको निमसेट के लिए ही काम करना और इसके लिए कहीं ना कहीं मैजिकल जो टेस्ट सीरीज हम लोगों ने चालू की है, मैजिकल कोर्स का चालू किया है, ये आपको बहुत हेल्प कर सकता है। तो आप निमसेट की टेस्टिंग से ही जामिया की करें और पिछले सालों के रिजल्ट को देखें हम तो इम्पीटस से जामिया में बच्चे जाते भी हैं और उसके लिए वो एडिशनल एफर्ट नहीं डालते, निमसेट की प्रिपरेशन से वो टॉप कराते हैं, क्योंकि निमसेट का लेवल भी हाई है और पैटर्न भी ऑलमोस्ट वही है, थोड़ा सा कंप्यूटर पोर्शन में अंतर है, पर मैथ्स का सिलेबस कम है, रीजनिंग भी सिंपल आता है। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगा कि जो अभी हम लोगों ने मैजिकल कैप्सूल कोर्स लॉन्च किया है, इसकी टेस्टिंग के थ्रू आप जामिया की भी अपने आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अलग से कुछ नहीं करना, ये सिलेबस का पार्ट दिया है। सिलेबस के पार्ट में अगर हम देखें तो अलजेब्रा है, अलजेब्रा में सेट है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन है, सीक्वेंस एंड सीरीज है। फिर उसके बाद कर, बात करें मैथमेटिकल रीजनिंग है, मैट्रिसेस एंड डिटरमिनेंट है, कैलकुलस पूरा है, कैलकुलस पूरा है। कैलकुलस के बाद अगर हम बात करें, कैलकुलस के बाद बात करें तो स्टैटिस्टिक्स भी है, इस तरह से इसका, और लीनियर प्रोग्रामिंग भी है, राइट। कंप्यूटर फंडामेंटल का सिलेबस अच्छे से देखिए, रीजनिंग है और जनरल इंग्लिश है, ये सिलेबस है। अब बात करते हैं कि एग्जाम डेट क्या है, तो department of computer science MCA का जो एग्जाम है 21 मई को होगा, टाइमिंग होगा 2 टू 3:30 पीएम, राइट, ये ध्यान रखिएगा आप लोग।
और सिलेक्टेड कैंडिडेट का लिखा भी है within twenty to twenty five from the date of entrance test, right. अब बात करते हैं कि कौन-कौन बच्चा इसके लिए एलिजिबल है, यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो bachelor degree with at least 50% marks, यानी जो बैचलर डिग्री है वो 50% की होना चाहिए नंबर वन, यानी 60% नहीं मांगते। तो अक्सर मैं उन बच्चों को जो निमसेट में 60, बाई चांस किसी के ग्रेजुएशन में 60 नहीं है, तो ये उसके लिए एक अच्छा एग्जाम। जैसे सीईटी महाराष्ट्र और जामिया, मैं स्पेशली बोलूंगा अगर किसी के ग्रेजुएशन में 60% नहीं है तो एक अच्छा एग्जाम है, क्योंकि आप 60 से कम परसेंट है तो निमसेट दे नहीं सकते। ऐसे में कौन से एग्जाम दें, तो ये दो एग्जाम जरूर दीजिए। तो bachelor degree with at least 50%, computer science engineering application equivalent और any other discipline with mathematics 10+2 level, यानी इसमें अगर आपके पास ट्वेल्थ में मैथ्स है तो ग्रेजुएशन लेवल की मैथ्स कंपलसरी नहीं है। ये इसका क्राइटेरिया एक बार अच्छे से देख लीजिए। ये कुछ वेबसाइट दी हुई है, तो ये सारी और ये कुछ नंबर्स दिए। तो ये मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई। हो सकता है बाई चांस अगर वीडियो में विजिबिलिटी नहीं हो तो ऑफिशियल वेबसाइट पे मेजर इंफॉर्मेशन आपको जरूर मिल जाएंगी। तो आप सभी बच्चों को मैं ये बोलूंगा कि अगर आप जामिया के लिए इंटरेस्टेड हैं तो थर्ड अप्रैल से लेके थर्ड मार्च से लेके थर्ड अप्रैल तक फॉर्म भरने का टाइम है। बट आप ये क्वेश्चन जब मुझसे पूछते हैं कि सर क्या करें, एग्जाम सेंटर हमसे बहुत दूर है, दो दिन आने जाने में खर्च हो जाएंगे और आप मेरी पढ़ाई निमसेट की अच्छी बिगड़ जाएगी उस समय, तो मैं ये कहूंगा ये डिसीजन आपको लेना है। अगर निमसेट की पढ़ाई अच्छी चल रही है, सीरियस निमसेट को एनआईटी में ही जाना है। जैसे मैं कई बार देखता हूं, जैसे कुछ बच्चे लास्ट ईयर कुछ ने एडमिशन लिया इम्पीटस के, पर कुछ ने एडमिशन लेने के बाद भी छोड़ दिया कि सर वहां जाके लगा एनआईटी ही जाएंगे। तो अगर आपका ड्रीम कॉलेज एनआईटी है तो इसके एग्जाम के लिए चार पांच दिन खराब ना करें। पर अगर आपके परसेंटेज कम है और आसपास सिटी है और आपका मन है तो फिर आप एग्जाम दे सकते हैं। ये डिसीजन आप लीजिए। मैजिकल कोर्स आपको जरूर हेल्प करेगा। मैजिकल कोर्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, जामिया की वेबसाइट का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है और Impetus Gurukul की वेबसाइट का भी लिंक इसमें दिया वेबसाइट में और डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा कोई भी एग्जाम का नोटिफिकेशन जब आएगा तो हम लोग आपको टाइमली इन्फॉर्म करेंगे, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। पर कोई भी फॉर्म भरने से पहले एक बार खुद भी सारी इंफॉर्मेशन ध्यान से पढ़िए। Thank you and all the best.